आपने प्रोपरिटी की रेजिस्ट्री करवाते समाये पैसा चेक से दिया है वले ही आपने जो है कानूली प्रिक्रिया से बैंक के थुरू दिया है चेक से दिया है फिर वी रेजिस्ट्री कैंसिल क्यों हो गई एक रेजिस्ट्री कैंसिल नहीं होई वलके मेरे पास ऐसे कई म रहा है कि सर अमारी रेजिस्ट्री कैंसिल हो गई और प्लस चारसो बीस चारसो शर्षट यानी की दोगा दढ़ी का मुकत्मा भी हो गया जब कि लेंदेन जो है रेजिस्ट्री में हमने चेक द्वारा ही दिखाया था ऐसा क्यों हो रहा है और ऐसा आपके साथ ना हो इसके लि चैकाने जिस्ट्री चैνस्क्रेड फिल और प्लस सबसे बढ़ा जो इसमें मिस्ट्रीक के भई रस्ट्री 4ड हो रही पलस आपके उपर क्रिमिनल जो है केस किया जा रहा ह। वो कैसे बचें यहां पे सातियों आप देख सकते हैं मेरे सामने एक registry है ठीक है यहाँ पे जो है कुल धन तीन लाग रुपई है ठीक है आप यहाँ पे दो चेक दिखाई गए माल लीजे तीन लाग रुपई आप उधारण समझ लीजिए तीन लाग रुपई के आपने कोई property खरी दिये वो सकता है 30 की भी खरी 150 तीक है ये दे दिया आपने आप 그 एडवोकाइटीन registry में मेंसेन करवा दिया कि इस चैक से जो है लेंदेन हुआ है सब लेंद होगा नाम खुल दिया गया लेकिन सातिओं कई वार क्या होता है माल लीजिए वो चैक जो registry करवाने के बाद आपने का कि स्रीमान जी चेक मुझे दे दीजी आप मैं आपको नगत दे दूंगा क्यों आप बैंक में लगाएंगे और आपने वो चेक ले लिया पैसे नगत दे दीए ठीक है यहीं पर साथियो आपने सबसे बड़ा मिस्टेक किया है यहीं से सारी जो कमिया है यहीं से सुरू हो गई है क्यों वो चीज़ जा लेजी एक चीज़ और साथियो यदि आप कोई कानूनी सला लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं मारा contact वीडियो के डिस्केशन में मिल जाएगा आपको यहाप उत्तरपते इसमें प्रॉपईटी खरीद रहे हैं आपको डॉकुमेंट्स करवाना है जैसे माले लेकिन बाद में वो चेक ले लिया आपने नगत दे दिये अब इससे यह सावित हो गया कि जो आपने चेक संक्या हुआ अब कल को वही विक्रेता माली जी एक कोड पहुंचाता है वो कहता है कि सर्च मुझे चेक संक्या रजिस्ट्री में 580550 दिखाया था इससे हमें कोई भी माली जी ट्रंजेक्शन नहीं इससे मुझे पैसा ही नहीं मिला वह जांच के लिए आदिस देंगे जब यानि कि फिर तो किलियर हो गया कि आपने चेक दिखाया तो लेकिन पैसा नहीं दिया आपने नगत दिया लेकिन नगत का कोई प्रूफ नहीं है ठीक है तो यहां से आपके खिलाब 420 हो सकता 400 सर्शट में भी मुगदमादर हो जाए जो कि कॉंगजेविल ओफेंस है गिरफ रजिष्ट्री करवा रहे हो सम्मिदा के लिए प्रतिफल होना जरूरी है यानि कि उसके बदले में कुछ दिया जाना जरूर है तो इसके बदले में आपने पैसा दिया पैसा तो दिया नहीं जब आपने रजिष्ट्री के बदले पैसा नहीं दिया तो ऐसी सम्मिदा बिन का अलग से आपका पामला होगा है इतने बड़े आप फस चुके हो सिर्फ एक गलती से कि आपने रेजिस्ट्री में चेक तो दिखा दिया लेकन उच्छेक से आपने पैसा नहीं दिया या माली जिव चेक बापस ले लिया नगत दे दिया ठीक है तो इतना बड़ा नुकसान ह हो गया है ठीक है अब सवाल आता है कि सर और कैसे एक चीज और अभी पूरा नहीं हुआ है काफी फ्रॉड हो रहेंगे डबल लजिस्ट्री का एंस सरकारी जमीन कई दूसरे घाटा में जमीन पजिशन दे देना कहीं 116 117 कहीं 143 80 काफी ऐसे हो रहा है यह बाद का विसा है लेकिन लेंदेन का पहले है ठीक है ना दूसरी एडवोकेट क्या कर रहे है क्योंकि अब देखिए यह सासना देश देखिए रेजिस्ट्री ऑफिस में क्या सासना देश है क्योंकि देखिए जो अपना आयकर अधनियम की धारा 269 है वो यह कहता है कि बीस हजार से अधिक आ अब आपको करते हैं करते हैं एक परसेंट रिस्वत लेते बचना है तो पैसा ITGS से दीजिया ठीक है अभी में एक आपको एक्जाम्पिल भी दूंगा कि किस तरीके से देखिए ITGS से पैसा दिया होगा अच्छा रहता है अब देखिए तो बीस जार से अधिक लेंदेन नही पर Cape Car वह जो आपकी रेजिस्ट्री में चेक संक्या खुलवा डेते ही ठीक है दोच लिए और चेक संक्या क्लवा दी फ़लानी चेक संक्या से अब टर सखता है राजी नामा करने के लिए उस से लिए पैसे पैसे आपने नगत दे दिए तो वहां से नहीं दूसरा जो है रजिस्ट्री परसेंट होगी दौनों ही मैं हंड्रेट परसेंट होगी आपकी समझ लीजी आप ठीक है मेरे पास कही ऐसे पॉंट कॉल्स आए कि सर अमारे घर के थे बहुत विस्वास पातर थे लेकिन आप रजिस्ट्री कैंसल हो रही है तो भई इन चीजों को आप साब नहीं रखिए इन चीजों से आप बचिएगा ठीक है ना अब सातियों एक चीज में आपको और बता दूँ झाल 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 झाल